ठमल एल वेच तुसी बिल्कुल सही पढ़ेया आज जासी तुहानू इस वीडियो वेच गुरु गोबे सिंग जी बारे जान कारी देन जा रहे हां इस तो पहला तुसी साधे चैनल नो सबस्क्राइब कर लेओ तांके हार नोटिफिकेशन ता डिकौल पहलना पहुं सके गुरु गोबे सिंग जी दा जनम बाई दसंबर सान सोला सो शेयाठ इसवी नू पतना साहिब भिहार विखे होया उनना दे पिता गुरु तेक बहादर जी अते माता माता गुजरी जी सन सन 1675 वेच उदो गुरु गोबे सिंग जी दी उमर महज 9 साल दी सी के गुरु तेक बहादर जी तरम दी खातर कुर्बान हो गए अते उस उपरन्त ग्यारा नवंबर 16-75 ऐसवीनू गुरु गोबे सेंग जी गुर्गदी टे बिराज मान हवे गुरु साहिब्दे तिन व्या हवे अते गुरु साहिब्दे चार पुतर सन बाबा अजीत सेंग जी बाबा जुजार सेंग जी बाबा जोरावार सेंग जी अटे बाबा फते सेंग जी गुरू जी ने टी मार्च साना सूला सो नड़ी नुए इस्वी नुँ वसाखी वाले देन खाल सा पंथ दी स्थापना कीती ते पंजा प्यारे नुँ अम्रत शकाया गुरू जी ने पौंटा साहिब अबिचल नगर आदिक स्थाणा दी स्थापना कीती गुरू जी ने जबरते जुलम दे खलाफ चवदा जंगा लड़ी गा सानस्तारा सो चार ईस्वी वेचे गुरू साहिब दे वड़े साहवजादे चमकवर दी जंग वेच शहीद हो गए अते छोटे साहवजादे नु निहावेचन के शहीद कर देता गया गुरू साहिब फिर दीन ने पुझे अते उते जाके उनाने आउरंगजेब नु जफरना मालेख ए गुरू साहिब कोचेर मगरों गुदावरी दे कंडे पहुंचे अते उते उनाने मादोदास नु बंदा सेंग बहादर बनाया गुरू साहिब अपने अंतिम समे नदेड विखे रहे सन 1708 इसवी नू गुरू साहिब ने गुरू गुरंस साहिब जी देगे पंज पैसे अते नारील राके मत्था टेक किया अते खाल से नू हुकम किता कि अज तो तुहाड़ा गुरू गुरंस साहिब है शब्ध ही गुरू है फिर साथ अक्तुबर सन 1708 इसवी नू गुरू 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 सिंग जी नदेड हजूर साहिब नदेड विखे जोती जोसमा गए